प्रशासन की पूरी पूरी लापरवाही है। आज भी पेट्रोलिंग नहीं हो रही है। मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री बड़े बड़े अपराधियों को ख़त्म कर रहे हैं, नीचे के छोटे अपराधियों को ये लोग सह दे रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, सब बधा हुआ है, यही चल रहा है और ये लोग तो वर्दी पहन करके काम कर रहे हैं।
कर रहे हैं।
यहाँ थाना मीरगंज के थानाध्यक्ष जो गुप्ता जी हैं उनको हमने घेरा। समाजसेवी जज सिंह अन्ना आज भारी संख्या में यहाँ थाना घेरने का हमारा प्लान था।
मित्रों, इस वक्त मेरी मौजूदगी है जनपद जौनपुर के मीरगंज थाना क्षेत्र के अंतर्गत मेर मेदपुर ग्राम सभा में। आपको बता दूं कि 15 तारीख को एक यही युवक थे जो जिसका नाम रिशांक सिंह था, वो ज्ञानपुर में पढ़ रहे थे। अचानक अपने घर पे आते हैं, पुलिस की तैयारी कर रहे थे, परिवार के बीच में आते हैं और अभी हम उस परिवार में पहुंच चुके हैं। ये जानने का प्रयास करेंगे कि जिस तरीके से उस बच्चे की हत्या की गई है, इसमें कहीं ना कहीं प्रशासन की बड़ी लापरवाही है। और अभी ये दादाजी बैठे हुए हैं, रिशांक के दादाजी हैं, ये थाने पे गए हैं। यशो साहब अभी कुछ इन्हें आश्वासन दिए हैं और क्या आश्वासन दिए हैं वही हम इनसे जानने का प्रयास करेंगे। सर्वप्रथम दादाजी बताइए, क्या नाम है?
हमारा नाम लाल साहब सिंह है, मैं रिशांक का दादा हूँ। तो अन्ना हजारे जज जनसेवक जो हैं, उनके साथ हम लोग 20-25 की संख्या में जाकर के निवेदन किए कि हम घेराव नहीं कर रहे हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, खुलासा कब होगा? आपका एसपी रूरल ने कहा था दो दिन में हम कर देंगे, लेकिन अभी तक कोई रिजल्ट आया नहीं। तो उन्होंने कहा खुलासा मैं कर दूंगा। हमने कहा समय आप दीजिए, समय हमको दीजिए। तब उन्होंने कहा तीन दिन का समय आप हमसे ले लीजिए, मैं खुलासा करके आपको दे दूंगा। हमें स...
ऐसा यशो साहब ने कहा, माननीय ब्रजेश कुमार गुप्ता जी ने
जी ब्रजेश कुमार गुप्ता ने कहा
कि तीन दिन तीन दिन का समय दीजिए, तीन दिन में जो भी कुछ होगा उसका हम खुलासा कर देंगे। आ, इसके पहले जो माननीय आपके यहाँ एस पी आर ओ आए थे, तमाम जिले के तमाम अधिकारी आए थे, वो भी आ, उनसे भी आप लोग निवेदन किए थे, वो भी यही कहे थे कि दो दिन का समय दिया जाए।
उन्होंने दो दिन का समय लिया था। वो बात आज ब्रजेश गुप्ता यशो से भी कहा गया कि दो दिन आज हो गया छः दिन, और आप क्या कह रहे हैं? तो उन्होंने कहा तीन दिन मुझे और समय चाहिए। हमने कहा ठीक है, तीन दिन ले लीजिए
जैसे इतने दिन बीत गया, तीन दिन और से
और बीत जाए।
आपको बता दूं कि पंद्रह तारीख का मामला है, पंद्रह तारीख को लड़ पंद्रह तारीख का मामला है, लड़के को मार दिया जाता है। फिलहाल ये परिवार वाले को पता नहीं चलता है। सोलह तारीख को सुबह करीबन कितने बजे दादाजी आप लोगों को पता चला?
हम लोगों को रात में ही पता चल गया दस बजे। हाँ, बगल में स्कूटी खड़ी थी, उसका इंडिकेटर जल रहा था, बुझ रहा था। उसी के आसरे से हम लोगों की लड़कियों ने पता लगाया कि जल रहा है, वो चीज़ क्या है। सब भगे गए तो वहाँ उसको देखा, बॉडी उसकी पड़ी थी।
आ, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि वो एक्सीडेंटल है, कुछ एक्सीडेंटल का रूप दे रहे हैं, क्या कहेंगे उस पर?
हाँ, हमें समझ में आया है, कल पुलिस इनकी थाने मीरगंज की प्रयाग गई थी और ड्राइवर से बातचीत, रेलवे से बातचीत कर रही थी कि इसे ए, एक्सीडेंटल केस दे दिया जाए, क्योंकि इतनी चोट आई है और कोई साक्ष्य मिल नहीं रहा है। ये बात कल हवा में मिली है। अब इसको हम, ये लोग पुलिस इसको दबा करके बैठे हुए हैं।
आपको बता दूं कि रिशांक जो 22 वर्ष का था, आ, ज्ञानपुर में पढ़ाई करता था, दरोगा की एक तैयारी कर रहा था, यूं कह सकते हैं कि पुलिस की तैयारी कर रहा था। जब एक पुलिस वाले को एक पुलिस की सुविधा या व्यवस्था नहीं मिल सकती तो प्रशासन किस काम की। आ, फिलहाल अपने घर पे आ रहा था अपने परिवार के बीच में, अचानक घर से 200 मीटर की दूरी पे और थाने से 200 मीटर की दूरी पे आ, उसके आ, उसका शव मिलता है। ये परिवार में, गांव में काफ़ी हड़कंप मच जाता है और काफ़ी सनसनी सनसनी खबर भी है। यहाँ गांव के
मैं समाज सेवी जज सिंह अन्ना, आज भारी संख्या में यहाँ थाना घेरने का हमारा प्लान था, लेकिन कुछ हमारे घर के ही गणमान्य लोगों ने ये कहा कि दो तीन दिन का समय दे और या देखा जाए तो हम थोड़ी सी ही संख्या में आए और यहाँ थाना मीरगंज के थानाध्यक्ष जो गुप्ता जी हैं उनको हमने घेरा, तो उन्होंने ये आश्वासन दिया कि हमको आज 19 तारीख है, दो दिन का समय और दे दीजिए या तीन दिन का समय दे दीजिए। तो मैंने आज उनको तीन दिन का समय दे दिया हूँ, अर्थात बाईस हाँ इक्कीस तारीख तक या बाईस तारीख तक इन्होंने कहा कि हम घटना का खुलासा करेंगे और जो भी करेंगे उसको निष्पक्ष रूप से करेंगे। इसके बाद हमने उनसे स्पष्ट शब्दों में कहा कि अगर हम 22 तारीख को खुलासा आप नहीं करते हैं तो हम 23 तारीख को 1000 की संख्या में यहाँ पर आकर के थाना घेरेंगे, जिसमें हमारे साथ करणी सेना के पवन सिंह जी भी हैं और करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी बात हुई है और हम भारी संख्या में करणी सेना के साथ भी आकर के यहाँ पर थाना पूरा घेरेंगे, यहाँ पे धरना प्रदर्शन करेंगे। इसके बाद हम जिला मुख्यालय की तरफ कूच करेंगे।
इनके रिश्ते के कुछ लोग हैं यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे। ये बताइए क्या नाम है आपका?
राजकुमार सिंह।
राजकुमार सिंह। आ, आप लोग गांव के हैं या बाहर?
नहीं नहीं बाहर है।
बाहर रिश्ते से आए हैं। आप लोगों को कब सूचना मिली कि इस तरीके का रिशांक के साथ हो गया?
शनिवार को।
शनिवार को। उसके बाद आप लोग घटनास्थल पर पहुंचे।
जी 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 जी।
तो क्या लग रहा है कि रिशांक ऐसा कुछ कर सकता था? जी
नहीं नहीं ऐसा लड़का नहीं था। वो लड़का तो ऐसा बोल रही हमने अपने साठ साल में भी देखा नहीं ऐसा लड़का। उसके पास कोई ऐसा चीज़ नहीं थी।
मतलब यूं कहना है कि रिशांक एक बहुत अच्छा लड़का था, मेहनती भी था और वो पुलिस की भी तैयारी कर रहा था।
हाँ हाँ हाँ।
कहीं ना कहीं अगर पुलिस बनता तो समाज को और लोगों को अच्छे तरीके से देखता।
हाँ ये लड़का था इस काबिल। हाँ।
आ, आप क्या लगते हैं रिशांक के? कहाँ से आए आप?
बेटा लगता है।
क्या लगते हैं रिशांक?
मेरा बेटा लगेगा और क्या लगेगा।
कैसा लड़का था रिशांक?
लड़का बहुत सुंदर था, अच्छा था।
अच्छा लड़का था। रिशांक जिस तरीके से कह रहे हैं कि कुछ ऐसी हरकतें कर सकता है जे, जैसा लोग अफवाह कर फैला रहे
ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं इतना इतना सीधा साधा था लड़का था कि पूछिए मत।
हैं, ऐसी कुछ बात नहीं।
हाँ।
आ, अभी हम दादाजी से पूछेंगे। दादाजी अच्छा ये बताइए, जिस तरीके से प्रशासन लगातार कहती है कि हम भी गश्त करते हैं, पेट्रोलिंग करते हैं, तमाम लोगों के बीच में रहते हैं, आए दिन अखबारों में, न्यूज़ में तमाम ऐसी चर्चाएं उठती रहती हैं, क्या लगता है कि अगर प्रशासन इस तरीके का गश्त और पेट्रोलिंग करता तो ऐसे ऐसे कारनामे जो हो रहे हैं, ऐसे वारदात जो हो रहे हैं, इन इनको जो है कि प्रशासन की लापरवाही कह सकते हैं या क्या कहें, क्या कहें?
प्रशासन की पूरी पूरी लापरवाही है, आज भी पेट्रोलिंग नहीं हो रही है और यहाँ पीएससी मेदपुर बनकर प्राथमिक विद्यालय पर रुकी हुई है। पच्चीस की संख्या में ये बेचारे इधर उधर दौड़ रहे हैं सुबह शाम गांव के आसपास आगे पीछे, लेकिन थाने की पुलिस रोड पर ही दौड़ रही है, कच्चे मार्ग पर नहीं आना चाहती, पेट्रोलिंग नहीं कर रहे हैं। आज भी मन चले बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, किसी की भी छिनौती कर सकते हैं।
मतलब यूँ कह सकते हैं कि प्रशासन की ही बड़ी लापरवाही है, जिस तरीके से ये लोग कारनामे को अंजाम दे रहे हैं, लोगों की हत्या कर दे रहे हैं, कहीं दुष्कर्म हो रहा है, कहीं अपराध बेखूबी से फैल रहा है। एक तरफ माननीय yogi_adityanath जी कहते हैं कि हम जो है कि अपनी प्रशासन को अच्छी सुविधाएं दिए हैं, शायद वही सुविधाएं का ये लोग फायदा उठा रहे हैं और ऐसा समाज में ऐसा अपराध बढ़ता जा रहा है।
हाँ, मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री बड़े-बड़े अपराधियों को ख़त्म कर रहे हैं, नीचे के छोटे अपराधियों को ये लोग सह दे रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, इनका यही लक्ष्य है बस। और यहाँ कमा रहे हैं, ऊपर से नीचे सब बंधा हुआ है, यही चल रहा है। और ये लोग तो वर्दी पहन करके काम कर रहे हैं, ये डर रहे हैं लोग।
काम कर रहे हैं। जैसे अभी ये लोग रिशांक के साथ ऐसा किए हैं, अगर उनके साथ कुछ अगर ऐसा नहीं होगा, प्रशासनिक कार्रवाई नहीं होगा, तो लोग क्या उन लोगों का मन बढ़ जाएगा, कहीं दूसरे के साथ भी ऐसा कर सकते
हाँ बिल्कुल वो करेंगे, वो निश्चित रूप से करेंगे। अगर इसमें कोई वर्कआउट नहीं हुआ तो निश्चित है ऐसे न जाने हम लोग असुरक्षित रहेंगे। गांव के बगल वाले जो लाइन के किनारे हैं, हम लोग असुरक्षित रहेंगे।
हैं।
हमेशा।
रिशांक कितने भाई थे?
अकेला था,
अकेले थे। अच्छा, रिशांक अकेले थे, उनकी दो बहनें हैं शायद, दो बहन हैं और रिशांक अकेले थे, जो फिलहाल इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं, इस दुनिया में तो है नहीं।
दो बहनें हैं।
और प्रशासन की भी काफ़ी बड़ी लापरवाही है। ये उनके पिताजी बैठे हैं, अब उनसे भी हम थोड़ा बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे। आप ठीक है, फिलहाल ये उनके पिताजी हैं, ये मायूस हैं और ये बात नहीं करना चाहते हैं, शायद इनको कुछ है, इनके दिमाग में ऐसा कुछ चल रहा है, रिशांक के विषय में शायद सोच रहे होंगे, इसी तरीके से बात भी नहीं करना चाहते हैं। जिले के तमाम अधिकारियों से और शासन और प्रशासन से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि ये जांच का विषय है, जांच कर एक परिवार को उचित कार्रवाई करें। फिलहाल मिलते हैं किसी और दूसरे वीडियो में। जब जय, जय हिंद, जय भारत।